विल्कम फ्रेंट्स आज ये वीडियो पाइफन प्रोग्रामिंग को लेकर के हैं और प्रोग्रामिंग में एक चोटा सा प्रोग्राम जो की टीट पैटर्न को प्रिंटकराने का है वहुआ बनाया है आपको दिखाता हूँ यह कैसे बना हुआ है तो यहाँ पर देख सकते हैं एक result str नाम से एक variable हमने बनाया है और इसके अंदर इसे खाली छोड़ा है इसमें क्योल स्पेस दिया है मैंने फिर दो for loop ठीक है तो T-shape कैसे बनता है उसको दिमाग में रख लिजिए और फिर ये conditions लगाई हैं और जब हम इस program को run करेंगे न तो यहां पर T-shape ही print होगा तो यहां पर चलिए इसको run करते हैं यहां से चलते हैं और यहां से इसको run करवा देते हैं तो जैसे run करवा है तो यहां देख सकते हैं यहां पर T-shape print हो रहा है तो देखें यहां पर 1,2,3,4,5 यहां पर 5 time यह T का जो यह star है यह five time आ रहा है जबकि यहां पर आप देखेंगे तो एक space के साथ यह seven time आ रहा है ठीक है एक space के साथ यह seven time आ रहा है यहांसे count करते है यह one two three four five six और यह उपर seven यह अपके बने हुए यहां पर रोज बने हुए है और उपर यह देख सकते है आप तो इस तरीके से यह pattern बन जा झाल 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 झाल